हेलो बच्चों, कैसे हैं आप सब। मेरा नाम है Ashish pandey, आप पढ़ रहे हैं द टॉपिक मास्टर अपने प्यारे से यूट्यूब चैनल पर, जहां पर मिलते हैं आपको टॉपिक वाइज वीडियो। अगर आपको किसी भी टॉपिक में प्रॉब्लम है तो आप हमारे यूट्यूब चैनल पर आ सकते हैं और उस टॉपिक की सारी प्रॉब्लम्स को दूर कर सकते हैं। साथ ही साथ अगर आपको पूरा का पूरा कोर्स चाहिए बेटा, तो पूरा का पूरा कोर्स भी हमारे यूट्यूब चैनल पर आपको मिल जाएगा। एक्टिविटीज के सोल्यूशन, प्रीवियस ईयर के सोल्यूशन, बहुत सारी चीजें बेटा आपको यहीं पर मिलेंगी। तो इसीलिए चैनल से जुड़ जाएं और लगातार वीडियोस को देखते रहें। आज का हमारा टॉपिक है प्रकाश का अपवर्तन। आपने पढ़ा अभी तक परावर्तन, परावर्तन को हमने डिटेल में पढ़ा और लास्ट में फिर हमने प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस कर लिए और हमें पता चल गया कि जो हमने पढ़ा वैसा ही प्रीवियस ईयर में पूछा जाएगा। अब हम एक नया पार्ट स्टार्ट करने वाले हैं, चैप्टर हम नहीं बदलने वाले। चैप्टर अभी भी हमारा भौतिक विज्ञान में प्रकाश का परावर्तन और अपवर्तन ही है। चैप्टर नहीं बदल रहा बेटा, टॉपिक बदल रहा है, पार्ट बदल रहा है। पहले पार्ट में हमने मिरर्स पढ़े, दर्पण के बारे में पढ़ा हमने, परावर्तन के बारे में पढ़ा हमने। अब इस पार्ट में अपवर्तन को पढ़ने वाले हैं और लेंस को पढ़ेंगे हम लोग। तो बहुत ही इंटरेस्टिंग सा ये पार्ट है और बच्चों को ये पार्ट टफ लगता है, लेकिन आपको बेटा नहीं लगेगा। आप हमारे वीडियोस लगातार देखते रहें, सारे डाउट बेटा क्लियर हो जाएंगे, कहीं पर कोई भी प्रॉब्लम आपको नहीं होगी। आइए स्टार्ट करते हैं और समझते हैं कि प्रकाश का अपवर्तन क्या होता है। प्रकाश के अपवर्तन को समझना है तो पहले परावर्तन को जानना होगा। अभी तक आप क्या कर रहे थे, अभी तक आपने क्या सीखा, अभी तक आपने ये सीखा सर कि बेटा होता क्या था अभी तक आपके लिए कि जब हम किसी भी लाइट को एक प्लेन मिरर पर, एक प्लेन मिरर पर हिट करा रहे हैं तो लाइट परावर्तित हो जाती है। कैसे? ऐसे ऐसे सर, ऐसे जरा ध्यान से देखिए, यहां पर ये लाइट आई और यहां पर बेटा अभिलंब हमने बना दिया और ये लाइट बेटा ऐसे ही परावर्तित हो जाएगी, ऐसे ही रिफ्लेक्ट हो जाएगी। ये बेटा अभी तक आप पढ़ते चले आ रहे थे, ये अभी तक आप पढ़ते चले आ रहे थे, लेकिन अब टॉपिक मूव हो रहा है। अब यहां पर ये चीजें नहीं पढ़नी है, अब हमें पढ़ना है बेटा अपवर्तन को। किसे पढ़ना है? अब हमें अपवर्तन को पढ़ना है और अपवर्तन में ये केस नहीं होते हैं। तो अपवर्तन में सर क्या होता है? तो बेटा आज मैं आपको इंट्रोडक्शन दूंगा अपवर्तन का और समझाऊंगा कि अपवर्तन में ये चीजें होती हैं। अगर आप आज के लेक्चर को समझते हैं तो आगे आने वाले जितने भी लेक्चर हैं जो अपवर्तन के ऊपर रहेंगे आपको अपने आप समझ में आएंगे। ओके, ठीक है। देखो बेटा, अपवर्तन में हम दर्पण का यूज नहीं करते, अपवर्तन में माध्यम बदलते हैं। क्या बदलते हैं? माध्यम। सर माध्यम क्या होते हैं, आओ बताता हूं बेटा। सपोज दैट आपका पहला माध्यम एयर है। अब प्रकाश एयर से कहां पे चला गया? वाटर में चला गया। अरे प्रकाश एयर से कहां पे चला गया? वाटर में चला गया।
तब अपवर्तन होता है। और अपवर्तन क्या है, आओ सिखाता हूं बेटा कि अपवर्तन क्या है। जब कोई आपतित किरणें, जरा ध्यान से समझना बेटा, जब कोई आपतित किरणें किसी एक माध्यम से दूसरे माध्यम में प्रवेश करती हैं, एक माध्यम में है अभी, अभी ये आपतित किरण कहां पे है बेटा, ये एयर में है, और जब ये वाटर में प्रवेश करेगी तो बेटा ये ये क्या होती है बेटा, अपने मार्ग से विचलित हो जाती हैं। वैसे इनका मार्ग बेटा ये था, अरे इनका मार्ग क्या था बेटा, इनका मार्ग ये डॉट वाली लाइन थी, ये डॉट वाली लाइन थी, लेकिन बेटा इस मार्ग में ये नहीं गई, इस मार्ग में ये नहीं गई, ये अपने मार्ग से बेटा विचलित हो गई। इसी विचलन को, अरे इसी विचलन को प्रकाश का अपवर्तन कहा जाता है। यानी जब प्रकाश एक माध्यम से दूसरे माध्यम में प्रवेश करता है तो वह अपने मार्ग से विचलित हो जाता है और इसी विचलन को प्रकाश का अपवर्तन कहते हैं। अरे बोलो समझ में आया क्या? हाँ सर समझ में आ गया। तो बेटा जी क्यों ना आपकी नोट्स लिखवा दी जाएं, और आपको पता ही है कि हमारे चैनल पर आपको नोट्स इधर उधर खोजने की जरूरत नहीं पड़ेगी। सारी नोट्स जो आपके बोर्ड के लिए इंपॉर्टेंट हैं और बोर्ड में किस तरह से हमें आंसर को पुट करना है, हम वैसे ही नोट्स लेकर आपके लिए आते हैं। अभी अभी जो मैंने डायग्राम बनाया था बेटा जी, क्या वो यही डायग्राम था क्या? हाँ सर यही डायग्राम था। अरे ये क्या था, इसको मैंने कहा था कि ये एयर है और एयर से ये लाइट कहां पे जा रही है, ये बेटा वाटर में जा रही है। अरे बोलो कहां पे जा रही है, वाटर में जा रही है। तो देखो इसका मार्ग ये डॉट वाली लाइन है, एक्चुअल पाथ इसका ये डॉट वाली लाइन है, लेकिन बेटा ये अपने एक्चुअल पाथ से क्या हो जाएगी, रिफ्लेक्ट हो जाएगी। रिफ्लेक्ट होता है बेटा, यहां पर स्पेलिंग सही कर लेना। तो यहां पर ये विचलन दर्शा रही है और इसको मैं क्या कहूंगा बेटा, ये विचलित हो जा रही है, ये विचलन है। अरे ये क्या है बेटा, ये विचलन है। इसी को मैं प्रकाश का अपवर्तन कहता हूं। यानी जब प्रकाश की किरणें एक माध्यम से दूसरे माध्यम में प्रवेश करती हैं तो वह अपने मार्ग से विचलित हो जाती हैं, इसी परिघटना को प्रकाश का अपवर्तन कहते हैं। अरे बोलो रट गया क्या? अरे यहीं पर याद हो गया क्या? याद हो जाएगा बेटा, टेंशन वाली बात नहीं है। आपको ये डिफिनेशन याद हो गई होगी और आपको ये डायग्राम भी याद हो गया होगा बेटा। और समझो इस डायग्राम में कुछ बातें बेटा। ये जो है ना, ये जो सामने आपको दिख रहा है ये, इसको हम बोलते हैं एंगल आई। अरे इसको क्या बोलते हैं, एंगल आई। यानी इसको मैं हिंदी में बोलूंगा आपतित किरण का कोण है ये। यानी ये क्या कोण हो गया, आपतित कोण हो गया। और बेटा ये क्या है, ये अपवर्तन कोण है, इसको मैं आर बोलता हूं। ये बेटा कौन सा कोण है, अरे ये आर जो है ना, ये अपवर्तन कोण है, अपवर्तन कोण है। अरे क्या है, अपवर्तन कोण है, ये मैंने लिख दिया। यानी आपतित किरणें अभिलंब के साथ जो कोण बनाती हैं उस कोण को एंगल आई कहते हैं, और जो अपवर्तित किरणें अभिलंब के साथ कोण बनाती हैं, उसे आर यानी अपवर्तन कोण कहते हैं। अरे बोलो कोई डाउट है क्या? अरे बोल दो कोई डाउट है क्या? तो कोई डाउट नहीं होगा। और हाँ, वैसे तो कभी ये नहीं पूछा जाता कि आपतित कोण की परिभाषा बताइए, अपवर्तन कोण की परिभाषा बताइए, ये सब नहीं आता बेटा। लेकिन क्योंकि हम नोट्स तो बना रहे हैं और बढ़िया नोट्स बना रहे हैं, इसीलिए मैं इनको आपके नोट्स में तो जरूर लिखवाऊंगा बेटा। अब आ जाओ, आ जाओ बेटा, चलो लिख लेते हैं कि आपतन कोण क्या होता है। तो मैंने अभी अभी आपको बताया कि आपतित किरणें तथा आपतन बिंदु पर अभिलंब के बीच के कोण को आपतन कोण कहते हैं। यानी ये, ये कोण, ये कोण एंगल आई कोण बेटा क्या है? अरे यही तो आपतन कोण है। अरे बोल दो, यही तो आपतन कोण है। जब आपतित किरणें अभिलंब के साथ, अरे इसको क्या बोलूंगा? इसको बेटा मैं अभिलंब बोलूंगा। अरे बोल दो क्या बोलूंगा? अभिलंब बोलूंगा। तो अभिलंब के साथ जो कोण बनाती हैं उसको हम एंगल आई कहते हैं। क्या कहते हैं बेटा? एंगल आई कहते हैं। और एंगल आर देख लेते हैं। अब अब तो आपतन कोण आ गया होगा। अरे स्क्रीनशॉट ले लो, नोट्स बना लेना, ठीक है। हाँ, ये रहा आपका टेलीग्राम ग्रुप, यहां से आप स्कैन कर सकते हैं। स्कैनिंग के द्वारा भी आप हमारे टेलीग्राम चैनल से जुड़ सकते हैं। और यहां पर नाम भी लिखा हुआ है study material by Ashish pandey, आप डाल देंगे टेलीग्राम चैनल पर तो बेटा आपको वो हमारा पूरा चैनल मिल जाएगा, जहां से आप स्टडी मटेरियल डाउनलोड कर सकते हैं, हैंड रिटन नोट्स डाउनलोड कर सकते हैं, क्वेश्चन पेपर डाउनलोड कर सकते हैं। बहुत सारी चीजें हैं, अभी आई भी नहीं है, लगातार बेटा आ रही हैं, वहां से आप डाउनलोड भी कर सकते हैं। इंफॉर्मेशन के लिए मैंने आपको बता दिया। अब हम बात करते हैं अपवर्तन कोण की। अरे बोलो किसकी बात करनी है? अपवर्तन कोण की। तो मैंने क्या बताया कि जो आप, अपवर्तित किरणें होती हैं वो अभिलंब के साथ जो कोण बनाती हैं उसको हम अपवर्तन कोण कहते हैं, इसे हम आर से निरूपित करते हैं। और यही परिभाषा, यही एग्जैक्ट परिभाषा मैंने सामने लिख दी बेटा। अब इसी को आपको छाप लेना है और अपनी अपनी नोट्स में लिख लेना है। अरे बोलो क्या यहाँ पर नोट्स वगैरह बढ़िया मिल रही हैं? comment वमेंट कर दिया करो। अगर आपको क्लासेस अच्छी लगती हैं हमारी, आपको याद हो जाती हैं चीजें यहाँ पर, आपको मजा आती है पढ़ने में यहाँ पर, तो बेटा comment आपका बहुत जरूरी है हमारे मोटिवेशन के लिए। क्योंकि अगर आप comment करते हैं तो हमें मजा आती है कि यार बच्चा पढ़ रहा है, बच्चे को मजा आ रही है तो अपने को मजा आ रही है, सीधी सी बात, ठीक है। चलो अब एक बहुत महत्वपूर्ण बात, अरे एक बहुत महत्वपूर्ण बात बेटा, आपने जब परावर्तन पढ़ा, अरे यहीं पर समझ लो बेटा इस बात को, बहुत ही महत्वपूर्ण बात है। आपने जब परावर्तन पढ़ा तो आपने पढ़ा कि आपतित किरणें तथा परावर्तित किरणें आपस में बराबर होती हैं, angle I equal to angle R. But बेटा यहां पर ऐसा नहीं होता। यहां पर ये जो आई वाला एंगल है ना और ये जो आर वाला एंगल है ना, ये आपस में बराबर नहीं होते हैं। इसको नोट डाल के जल्दी से लिखो, अरे इसको नोट डाल के जल्दी से लिख लो। हाँ सर आपने लिख रखा है क्या? बिल्कुल बेटा, मैं तो सारी चीजें लिख के लाता हूं आपके लिए, ताकि आप स्क्रीनशॉट ले सकें और अपनी बेहतर नोट्स बना सके। बेटा यहां पर लिखा हुआ है कि आपतन कोण और अपवर्तन कोण आपस में कभी बराबर नहीं होते।
और यहां पर लिखा भी हुआ है बेटा, इसमें मैंने बताया डायग्राम में, ये है एंगल आई और ये है एंगल आर, क्योंकि सदैव ये अपने मार्ग से विचलित हो जाएगी, इसीलिए कभी बराबर का कोण नहीं बनेगा। क्या बात समझ में आ गई क्या? तो बेटा ये था आज हमारा इंट्रोडक्शन, जहां पर मैंने आपको बताया कि अपवर्तन होता क्या है। अब आपको थोड़ी सी फील आई होगी कि सर अपवर्तन ऐसा कुछ होता है, हमें समझ में आ गया। बेटा ऐसे ही टॉपिक वाइज वीडियो हैं, अगर आप पूरा का पूरा चैप्टर देखना चाहते हैं तो प्लेलिस्ट पर जाइए, प्लेलिस्ट की लिंक आपको इसी डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। डिस्क्रिप्शन से आप प्लेलिस्ट में जाइए, आपको कंप्लीट सिलेबस, सिलेबस बेटा फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी सभी के लेक्चर्स मिल जाएंगे और बहुत सारी चीजें हमारे यूट्यूब चैनल पर ऑलरेडी अपलोडेड हैं और अपलोड हो रही हैं। जल्दी से जुड़ जाएं हमारे साथ। मिलता हूं आपसे मैं नेक्स्ट लेक्चर पर। Thank you so much for watching. Tata, bye bye बेटा, बाय।